दोस्तों, नमस्ते। आज हम लोग NCERT की क्लास एट्थ की इंग्लिश की supplementary book it so happened के chapter 5 प्रिंसेस September के question answers पढ़ने जा रहे हैं। इसमें सबसे पहले कॉम्प्रिहेंशन चेक जो कि पेज नंबर 38 पर दिया गया है, इसका सबसे पहला question, how many daughters did the royal couple have? शाही दंपत्ति के कितनी पुत्रियाँ थी? इसका उत्तर है the royal couple had nine daughters. शाही दंपत्ति यानी राजा रानी के नौ पुत्रियाँ थी। इसके बाद question two, why were they named after the months of the year? उनका नाम साल के महीनों के आधार पर क्यों रखा गया? इसका उत्तर है the king and queen had many daughters. राजा और रानी के बहुत सारी पुत्रियाँ थी। It was very confusing for the queen to remember so many names. रानी के लिए ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग या भ्रमदायक था इतने सारे नामों को याद रख पाना। So king decided to call them after the months of year. इसलिए राजा ने उनको साल के महीनों के आधार पर पुकारा जाना निश्चित किया। That is why they named so, और इसीलिए उनका नाम ऐसा रखा गया। इसके बाद question three, the king had a peculiar habit. राजा के एक विचित्र आदत थी। पेक्यूलियर यानी विचित्र। What was it? यह क्या थी? Why is it called peculiar? इसे विचित्र क्यों कहा गया? इसका उत्तर है the king used to give gifts instead of taking them on birthdays. राजा की जन्मदिन पर उपहार देने की आदत थी, उनको लेने के स्थान पर। It was peculiar habit of the king. यही राजा की विचित्र आदत थी। हम लोग भी जनरली हमारे जन्मदिन पर उपहार प्राप्त करते हैं, उन्हें देते नहीं हैं। तो ये राजा उल्टा करते थे, वे उपहार देते थे, इसलिए इस आदत को पेक्यूलियर या विचित्र कहा गया है। It was said to be peculiar, यह विचित्र कहा गया है because gifts are not usually given on birthdays but are received, क्योंकि सामान्यतया जन्मदिन के दिन उपहार प्राप्त किए जाते हैं, दिए नहीं जाते। इसके बाद क्वेश्चन फोर, इसका first part, what was princess September's reaction to the loss of her parrot? राजकुमारी सितंबर का अपने तोते को खो देने पर क्या प्रतिक्रिया थी, क्या उनका रिएक्शन था? इसका आंसर है when princess September knew that her parrot had died, जब राजकुमारी सितंबर को पता चला कि उनका तोता मर चुका है, she burst into a flood of tears, वह आंसुओं की बाढ़ में बह गई, यानी उनके आंसू आने लगे, एंड वेप्ट कंटिन्यूअसली, और वे लगातार रोती रहीं।
Even her maids of honour could not comfort her pain. यहाँ तक कि उनकी जो नौकरानियाँ थीं वो भी उनके दुख, उनके दर्द को कम नहीं कर सकी, उससे उन्हें आराम नहीं दिला सकी। इसके बाद second part, what was her mother's reaction to it. उनकी माता का इस पर क्या रिएक्शन था, उनकी क्या प्रतिक्रिया थी। इसका उत्तर है, her mother thought it was all nonsense. उनकी माता को लगा कि यह सब कुछ बकवास है। And it would be better for princess to sleep without any supper. और राजकुमारी के लिए यह बेहतर होगा कि वे सपर यानी रात्रि का अंतिम खाना खाए बिना सो जाएं। इसके बाद इसका third part, what do the reaction indicate about the nature and temperament of each. तो जो पात्रों के रिएक्शन या प्रतिक्रियाएं हैं उनके आधार पर हम उनकी स्वभाव के बारे में, प्रत्येक के स्वभाव के बारे में क्या जानकारी ले सकते हैं, यह हमें क्या दर्शाता है। इसका उत्तर है, we take the casts of story one by one. हम कहानी के पात्रों को एक एक कर लेते हैं, इवेल्युएट देयर रिएक्शंस, उनके प्रतिक्रियाओं का विश्लेषण करते हैं, एंड कंक्लूड और निष्कर्ष निकालते हैं about their nature and temperament, और उनके प्रकृति और स्वभाव के बारे में निष्कर्ष निकालते हैं। सबसे पहले प्रिंसेस या राजकुमारी, she was very sensitive and soft hearted. वो बहुत ही संवेदनशील और कोमल हृदय की थीं। When she knew that her parrot has died, उन्हें जब पता चला कि उनका तोता मर गया है, she cried very much even though she felt rather hungry. वो रोती रही यहाँ तक कि उन्हें तेज भूख लग रही थी। इसके बाद queen, she was very much insensitive and hard. वो बहुत ज़्यादा असंवेदनशील और कठोर थी। Because when she heard that the princess September's parrot died, क्योंकि जब उन्हें पता चला कि राजकुमारी सितंबर का तोता मर गया है, she just deemed it nonsense. उन्हें उसे, उन्होंने इसे कोरा बकवास माना। And she ordered the maids, और नौकरानियों को आदेश दिया, to put the princess to sleep without eating supper, कि राजकुमारी को रात्रि का अंतिम खाना खाए बिना ही सुला दिया जाए। इसके बाद मेड्स ऑफ ऑनर यानी नौकरानियां, they were also very insensitive, वो भी बहुत ज़्यादा असंवेदनशील थीं। As they went to the party regardless of the princess grief, वे राजकुमारी के दुखी होने के बाद भी पार्टी में चली गई। इसके बाद question 5, what pulled the princess out of her gloom, क्या था जिसने राजकुमारी को उदासी से बाहर निकाला। इसका आंसर है, the princess noticed that a small cute bird had come to her room which was singing a beautiful song in a very sweet tone.
राजकुमारी ने देखा कि उनके कमरे में एक छोटा प्यारा सा पक्षी आ गया है, जो कि बहुत ही मीठी आवाज़ में सुंदर गीत गा रहा है। So the princess so the presence of the little bird drew the princess out of her gloom. तो जो छोटे पक्षी की उपस्थिति थी, उसने रानी या राजकुमारी को उदासी से बाहर निकाला। इसके बाद question six how did the maids of honour come to know that the princess and the bird had become intimate friends जो नौकरानियाँ थीं, उन्हें कैसे पता चला कि राजकुमारी और पक्षी बहुत ही घनिष्ठ मित्र बन गए हैं? इसका उत्तर है when maids of honour saw जब नौकरानियों ने देखा that the little bird ate rice out of princess hand कि छोटा पक्षी राजकुमारी के हाथों से चावल खा रहा है and it had its bath in her saucer और राजकुमारी की प्लेट में ही वो नहा भी रहा है। Then maids of honour came to know that they had become intimate friends तब नौकरानियों को यह पता लगा कि वे दोनों घनिष्ठ मित्र बन गए हैं। इसके बाद question seven the new bird was full of new songs नए पक्षी के पास काफ़ी सारे नए गीत थे। But the old parrots always repeated themselves लेकिन जो पुराने तोते थे, वो अपने आप को बार बार दोहराते रहते थे। यानी वे बार बार पुराने गीत ही गाते रहते थे। What did they से वे क्या कहते थे? यानी पुराने जो तोते थे, वो क्या बार बार गाते थे? इसका उत्तर है the old parrots only could say that God save the king जो पुराने तोते थे, वे सिर्फ़ इतना ही कह सकते थे कि ईश्वर भगवान राजा की रक्षा करे। And some of them could say और उनमें से कुछ कह सकते थे Pretty Polly in no less than seven oriental language उनमें से कुछ सात से कम ओरिएंटल भाषाओं में प्रिटी पॉली गा सकते थे। अब यहाँ पर एक नया सवाल खड़ा हुआ कि प्रिटी पॉली क्या है और ओरिएंटल लैंग्वेजेस क्या है। तो प्रिटी पॉली एक कनाडा और ब्रिटिश आइल्स का ट्रेडिशनल फोक सॉन्ग है, एक पारंपरिक गीत है जो राजा की लंबी आयु के लिए गाया जाता है। ब्रिटिश आइल्स ब्रिट यूरोप के छोटे छोटे और बड़े द्वीपों का समूह है, जिसमें ग्रेट ब्रिटेन हुआ, आयरलैंड हुआ और कुछ द्वीप शामिल हैं। इन्हें कुल मिलाकर ब्रिटिश आइल्स कहा जाता है। ओरिएंटल लैंग्वेजेस ओरिएंटल लैंग्वेज वो भाषाएँ हैं जो ओरिएंटल कंट्रीज़ में बोली जाती हैं। अब ओरिएंटल कंट्रीज़ क्या हैं? तो यूरोपियन परिभाषाओं में पूर्वी देशों को ओरिएंटल कंट्रीज़ कहा जाता है। यानी ब्रिटेन और जो बाकी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, हम उन्हें वेस्टर्न कंट्रीज़ कहते हैं और वो हमें या एशियाई देशों को ओरिएंटल कंट्रीज़ कहा जाता है। ओरिएंटल का एंटोनिम है ऑक्सीडेंट। वेस्टर्न कंट्रीज़ के लिए ऑक्सीडेंट शब्द प्रयोग किया जाता है और ईस्टर्न कंट्रीज़ के लिए ओरिएंटल कंट्रीज़ शब्द का प्रयोग किया जाता है।
Next question eight, what is the king's opinion about his counsellors? राजा की अपने काउंसलर्स या परामर्शदाताओं के बारे में क्या राय थी? Why did he form that opinion? उसने यह राय क्यों बनाई हुई थी? इसका आंसर है the king's opinion about the counsellors, माफ कीजिए, that they too was exactly like parrots. तो राजा की अपने परामर्शदाताओं या मंत्रियों के बारे में राय थी कि वे भी बिल्कुल तोतों की तरह है। They did not say anything new, वो कुछ भी नया नहीं कहते। They kept repeating the same thing over and over, वो पुरानी बातों को ही वापस दोहराते रहते हैं, सेम चीज़ों को, उन्हीं बातों को दोहराते रहते हैं। क्वेश्चन नाइन, इसका first part, the eight princesses made an offer to princess September, what was it? जो आठ राजकुमारियां थीं उन्होंने राजकुमारी सितंबर को एक ऑफर दिया या एक प्रस्ताव दिया। What was it? यह क्या था? इसका आंसर है the eight princesses proposed that they all would put their pocket money together and buy a lovely green and yellow parrot for Princess September. थोड़ा सा लंबा सेंटेंस हो गया। ये है, आठों राजकुमारियों ने प्रस्ताव दिया कि वे अपनी पॉकेट मनी या जेब खर्च इकट्ठा करेंगी और राजकुमारी सितंबर के लिए एक प्यारा सा हरा और पीला तोता खरीद कर देंगी। इसके बाद part two, why in your view did they do it? आपकी राय में उन्होंने ऐसा क्यों किया? इसका उत्तर है the king, queen and all the maids of honour loved the little bird and its sweet voice. राजा, रानी और सभी नौकरानियां छोटे पक्षी और उसकी मीठी आवाज को पसंद करने लगे थे। Which made the other princesses jealous, जिसकी वजह से दूसरी राजकुमारियों को ईर्ष्या होने लगी थी, वे उससे जलने लगी थी। That is why they offered the Princess September to buy a new lovely parrot for her instead of little bird. इसीलिए उन्होंने राजकुमारी सितंबर को प्रस्ताव दिया कि वे उसके लिए छोटे पक्षी की जगह एक प्यारा सा तोता खरीद कर देंगी। इसके बाद question ten, what did the sisters advise the princess to do about her bird? तो जो बहनें थीं उन्होंने राजकुमारी को उसके पक्षी के बारे में क्या प्रस्ताव दिया? इसका उत्तर है sisters advised the princess to keep the little bird in a cage so that it would be safe. बहनों ने राजकुमारी को प्रस्ताव दिया कि वे छोटे पक्षी को पिंजरे में रखें जिससे वह सुरक्षित रह सके। इसके बाद कॉम्प्रिहेंशन चेक जो कि पेज नंबर 43 पर दिया गया है। इसका first question, in the following sentence जो निम्नलिखित वाक्य दिया गया है, इलेबोरेट व्याख्या कीजिए या विश्लेषण कीजिए। The parts given in bold, जो बोल्ड लेटर्स में पार्ट्स या भाग दिया गया है उसका विश्लेषण करें। तो सेंटेंस है, under the circumstances it was a very unfortunate remark for the bird to make.
इन परिस्थितियों में यह एक बहुत ही दुर्भाग्यशाली कथन था जो पक्षी द्वारा कहा गया। इसमें बोल्ड में दिया गया है अंडर the circumstances, इन परिस्थितियों में, और दूसरा अ वेरी अनफॉर्चुनेट रिमार्क, एक बहुत ही दुर्भाग्यशाली कथन। आइए इसको एलेबोरेट करते हैं। सबसे पहले अंडर द सर्कमस्टेंसेस, इन परिस्थितियों में। After the sisters expressed concern about the safety of the small bird, Princess September became very much worried about the safety of the small bird. तो बहनों द्वारा पक्षी की सुरक्षा के बारे में संदर्भ व्यक्त किए जाने पर राजकुमारी सितंबर बहुत ज़्यादा चिंतित हो गई थी अपने पक्षी की चिंता को लेकर। इस सेंटेंस को मैं दोबारा से कहता हूं कि जब बहनों ने अपनी आशंका व्यक्त की, अपनी चिंता व्यक्त की पक्षी की सुरक्षा के बारे में, तो राजकुमारी सितंबर बहुत ज़्यादा चिंतित हो गई थी। The princess was also afraid, और राजकुमारी को यह भी डर था that the bird might forget her और it liked someone else. तो राजकुमारी को यह भी डर था कि पक्षी उन्हें भूल सकता है या किसी दूसरे को पसंद कर सकता है। That were the circumstances, यही परिस्थितियां थी। इसके बाद दूसरे जो बोल्ड लेटर्स में लिखा हुआ था अ वेरी अनफॉर्चुनेट रिमार्क, एक बहुत ही दुर्भाग्यशाली कथन जो पक्षी द्वारा कहा गया, वह क्या था? The princess was already worried about the bird, राजकुमारी पहले से ही पक्षी के लिए चिंतित थी। And the bird also said that its father in law had given a party. तो सब पक्षी क्या कह रहे थे कि उनके ससुर जी ने एक पार्टी दी थी and it was not going to return nearly that night at all, और इसलिए जो पक्षी जो थे वो रात को लगभग लगभग वापस नहीं आने वाले थे। This further scared the princess, इससे राजकुमारी और डर गई। Therefore it was called an unfortunate remark for the bird, इसीलिए इसे पक्षी के लिए एक दुर्भाग्यशाली कथन कहा गया है। इसके बाद क्वेश्चन टू, इसका part one, what did the princess September do to ensure the safety of her pet? राजकुमारी सितंबर ने अपने पक पालतू या अपने पक्षी की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए क्या किया? छोटा सा आंसर है, Princess September locked the little bird in a cage to ensure its safety. तो राजकुमारी सितंबर ने अपने पक्षी को पिंजरे में बंद कर दिया उसकी सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए। इसके बाद इसका second part, how did the bird react to it, और पक्षी ने इस पर कैसे रिएक्ट किया या उस पर कैसे प्रतिक्रिया दी।
After being kept in the cage the bird had stopped singing and eating and was depressed. पिंजरे में बंद किए जाने के बाद या पिंजरे में रखे जाने के बाद पक्षी ने गाना, खाना बंद कर दिया और वह उदास रहने लगा। Question three, why did the bird refuse to be taken out in her cage? पक्षी ने उसको पिंजरे के साथ ही बाहर ले जाने का क्यों मना किया, रिफ्यूज किया? इसका उत्तर है the princess promised the bird that she would take it out in the cage every day. तो राजकुमारी ने पक्षी से वादा किया था कि वो उसे प्रतिदिन पिंजरे में ही बाहर लेकर जाएँगी। But the bird wanted to enjoy nature from outside the bars of the cage, क्योंकि पक्षी जो है वो प्रकृति का आनंद पिंजरे की सलाखों के बाहर से लेना चाहता था। वह नहीं चाहता था कि उसको खुले में बाहर ले जाया जाए पिंजरे में बंद करके। वह पिंजरे के बाहर निकलकर अपनी स्वतंत्रता और प्रकृति का आनंद लेना चाहता था। It wanted freedom, वह स्वतंत्रता चाहता था। That is why the bird refuse to be taken out in her cage. इसलिए पक्षी ने राजकुमारी के पिंजरे से, राजकुमारी के पिंजरे के साथ ही बाहर उसे घुमाने ले जाने का विरोध किया या उसके लिए उसे मना किया। इसके बाद क्वेश्चन फोर, इसका first part, what persuaded Princess September to give the birds his freedom, to give the bird his freedom again? क्या था जिसने राजकुमारी सितंबर को विवश कर दिया पक्षी को दोबारा से उसकी स्वतंत्रता देने के लिए? इसका आंसर है after being kept in her in the cage, तो पिंजरे में रखे जाने के बाद the small bird had stopped eating and singing, छोटे पक्षी ने खाना और गाना बंद कर दिया। It was very depressed, वह बहुत उदास रहने लगा। Princess felt that if the bird was kept in the cage for a long time it would die. तो राजकुमारी को भी महसूस हुआ कि यदि पक्षी को लंबे समय तक पिंजरे में रखा गया तो यह मर सकता है, मर जाएगा। The bird's concern persuaded, पक्षी की चिंता ने विवश किया Princess September to give the bird freedom again, Rajkumari September को कि वो पक्षी को दोबारा से स्वतंत्र करे। फिर इस क्वेश्चन का second part, how did the bird react to it, पक्षी ने इस पर क्या प्रतिक्रिया दी? इसका उत्तर है on getting out of the cage, पिंजरे से बाहर निकाले जाने के बाद the bird was very happy, पक्षी बहुत खुश था। It spread wings, उसने अपने पंख फैलाए, and flew towards the sky, और आसमान की तरफ उड़ गया। It also promised the princess, उसने राजकुमारी से वादा किया that no matter how far it went, कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता वो कितना दूर चला जाए, it would come back to the princess, वह राजकुमारी के पास वापस आएगा, एंड नेवर फॉरगेट हर, और उसे कभी भी नहीं भूलेगा। इसके बाद question five, Princess September kept her window open day and night. राजकुमारी सितंबर अपनी खिड़की को दिन और रात खुला रखने लगी। इसका अब क्वेश्चन का first part, how did it help the bird, इससे पक्षी को क्या मदद मिली? इसका आंसर है due to the window being open day and night, खिड़की को सुबह शाम खुला रखने के कारण the small bird could come there whenever it wants, वहाँ पर छोटा पक्षी जब चाहे तब आ सकता था। इससे पक्षी को यह मदद मिली। फिर इसके बाद इसी क्वेश्चन का second part, how did it help the princess herself, इससे राजकुमारी को खुद को क्या मदद मिली? ड्यू टू दिस, इसकी वजह से प्रिंसेस ग्रू एक्सट्रीमली ब्यूटीफुल, इससे राजकुमारी बहुत ज़्यादा सुंदर हो गई। And when she was grown enough, और जब वह पर्याप्त बड़ी हुई या उनकी उम्र पर्याप्त हुई, she married the king of Cambodia, उनकी शादी कंबोडिया के राजा से हुई। तो वो इतनी सुंदर हो गई कि जब उनकी शादी की उम्र हुई, उनकी शादी सुंदरता के कारण कंबोडिया के राजा से हुई। इसके बाद question six, the eight sisters kept their windows shut, आठों जो बहनें थीं वो अपनी खिड़कियों को बंद रखती थीं। How did it affect them, इससे उन पर क्या प्रभाव पड़ा? इसका आंसर है the eight sisters kept their windows shut, आठों बहनें अपनी खिड़कियों को बंद रखती थीं। ड्यू टू दिस, इस कारण से they grew extremely ugly as well as disagreeable, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा बदसूरत हो गई और अस्वीकार्य, डिसएग्रीएबल, एग्रीएबल यानी स्वीकार करने लायक होना और डिसएग्रीएबल यानी अस्वीकार करने लायक होना, तो वो अस्वीकार करने लायक हो गई। When the time came to marry them off, और जब उनकी शादी की उम्र आई, they were married to the king's counsellors, उनकी शादी राजा के मंत्रियों के साथ हुई। इसके बाद क्वेश्चन आंसर्स का next portion, discuss the following questions in small groups, write their answers later. इन सवालों को छोटे-छोटे समूह में डिस्कस करें या उन पर विचार विमर्श करें और बाद में उनके उत्तर लिखें। इसमें पहला क्वेश्चन है, are the sisters unkind and cruel, क्या बहनें, अ, क्रूल यानी निर्दयी और अनकाइंड यानी दयावान नहीं थीं? Find evidence in the text to support your idea. पाठ में से अपने विचार को सपोर्ट करते हुए, उन पर समर्थन करते हुए इस बारे में एविडेंस या साक्ष्य दीजिए। इसका उत्तर है yes, the sisters were unkind and cruel. हाँ, बहनें निर्दयी और क्रूर थीं। फॉलोइंग आर द एविडेंसेस, जो साक्ष्य हैं वो निम्नलिखित हैं। इसमें when the little bird sang and fly in the open they did not like it at all. जब छोटा पक्षी गाता था और खुले में उड़ता था उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं था। They frightened the Princess September and got the small bird locked in a cage. उन्होंने राजकुमारी सितंबर को डराया और पक्षी को पिंजरे में बंद करवा दिया। When the little bird remained depressed in the cage, जब छोटा पक्षी पिंजरे में उदास रहने लगा, the princesses advised the Princess September to remain firm. उन्होंने राजकुमारी सितंबर को परामर्श दिया, सलाह दी कि वे दृढ़ रहें। कहने का मतलब अगर पक्षी उदास है तो उससे आप चिंता मत करो, आप स्ट्रांग रहो, उसे रहने दो, वो धीरे धीरे अपने आप ठीक हो जाएगा। When princess September said, जब राजकुमारी सितंबर ने कहा that it would die, कि यह मर जाएगा, if it did not eat anything, यदि यह कुछ नहीं खाएगा तो, the princesses replied, तो राजकुमारियों ने उत्तर दिया that if it was so obstinate, यदि यह इतना हठी है, एंड वुड डाई, और मर जाता है, then that would be very good for it, तो यह उसके लिए बहुत अच्छा होगा, and she would get rid of it, और आप इस पक्षी से छुटकारा पा लोगी। इसके बाद question next, which to you is most important idea in this story and why? आपके हिसाब से इस कहानी का सबसे महत्वपूर्ण विचार क्या है और क्यों? इसमें ऑप्शंस दिए गए हैं। फर्स्ट ऑप्शन है इंपॉर्टेंस ऑफ म्यूजिक, संगीत की महत्ता, वैल्यू ऑफ फ्रीडम, स्वतंत्रता का महत्व, और ब्यूटी ऑफ नेचर, प्रकृति की सुंदरता। इसमें से कौन सा सही ऑप्शन है और वो क्यों है? इसका उत्तर है value of freedom is the most important idea in this story in my opinion. इस कहानी में सबसे महत्वपूर्ण विचार स्वतंत्रता की महत्ता या उसका मूल्य है मेरी राय में। We saw in the story how the little bird was happy to be independent. हमने देखा है कि जब पक्षी स्वतंत्र था तो वह कितना खुश था। It used to eat food from Princess September's hand and sing extremely beautiful songs. वह राजकुमारी सितंबर के हाथों से खाना खाता था और सुंदर सुंदर गीत गाता था। After being locked in the cage it had stopped eating. और पिंजरे में बंद किए जाने के बाद में उसने खाना बंद कर दिया था। एंड सिंगिंग और गाना, एंड वॉज वेरी डिप्रेस्ड, और बहुत ही उदास रहने लगा था। Bird also said at one place, एक जगह पर पक्षी ने कहा भी है, that the real fun of the trees, lakes, fields and nature is from the outside of the cage bars, not from inside. और कहानी में एक जगह पक्षी ने कहा भी है कि पेड़ों, झीलों, खेतों और प्रकृति का असली मजा तो पिंजरे की सलाखों के बाहर से है, नॉट फ्रॉम इनसाइड, अंदर से नहीं। इस तरह से आज इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स हमने कंप्लीट किए। यदि इस संबंध में आपको कोई भी सुझाव, शिकायत है तो कृपया कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कृपया इस वीडियो को लाइक और शेयर आप ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।